पचार गंटे आप पूस्टाज करें सुनिया जी को बुलाया है अब आज तीसरी दिन है तीसरी बार तीसरी बार है और पता नहीं वो कब तक बुलाएं तो ये जो एडी का आतंक है देश के अंदर ये आतंक मचा रखा है इसका फैला जल्दी होना चाहिए सुप्रिम कोर्ट में केहे चल रहे है सुप्रिम कोर्ट में चाहिए कि जो देश का मूड है पूरे देश के अंदर लोग चिंतित है और पाइंट फाल परसेंट भी इनके सक्सेस रेट नहीं है तो क्यों नहीं इसके लिए जल्दी फैला हो ये CRPC के प्रोसेस भी अड़ेप्ट नहीं करने है इनका अलगी तरीका है तबतीश करने का भी एरेस्ट करने का भी बयान लेने का भी इनको एक प्रकार से CBA ही ज़्यादा पावर मेली होई है इंकम नहीं जा जाता हमाँ चले जाते हैं लोग तो एक इशू बन जा देश के अंदर उसको भारत सरकार को खुद को चाहिए कि डेमोकर्सी में उच्छी तो नहीं है वो बकाईदा सुप्रीम कोड के नेने को ज़दी करवाए ये मैं एक तो निवेदे करना चाहता हूँ इडी का उप्योग सरकारे गिराने के लिए कह जाता है बड़े रूप के अंदर जो माराश में देखा भी आपने सरकारे गिराने के काम जो कर सकती है इडी पर मंतिमिल बनने के काम नहीं कर सकती है 28 दिन देवाँ मंतिमिल नहीं बनाए कादिश शेम और डिप्टिश शेम आपर बैठे वे हैं तो ये क्या इंगित करता है डेमोकर्सी की दिशा में जा रही है आप लोग सोच सकते हो इस रूप में आर मेंगाई और बिरोजगारी की जो इस्तती देश के अंदर आर्थिक इस्तती घर्थ में जा रही है उसको लेके पुरा देश चिंतित है नौजवान चिंतित है उसके लिए मेंगाई से आम नागरिक चिंतित है उसके उपर पार्लेमेंट के अंदर बहुत करना चाहें तो करना नहीं जाती है 19 लोगों को सस्पेंड कर दिया कल, पहले चार को कर दिया अज्याज साब और बैटे हैं हमारे आनुज समारी वरिश नेता हूँ जहां तक मुझे नॉलेज है, कौंगे सासर में कभी भी किसी को सस्पेंड नहीं किया जाता था 80 से हम देख रहे थे, उसके पहले भी 80 से हम देख रहे थे, 12-12 दिन तक पार्लामें नहीं चली है तब भी किसी को बार फैंगने की बात हैं नहीं होती थी और इनोंने मजाग बना रखी है, ये तमाम जो इस्तिय बने हैं देश के अंदर इससे पूरा देश इतना गवरावा है, चिंतित है और इनको ये गवर्मन्ट है कि देश इन बातों को भी सपोर्ट कर रहा है क्योंकि इनोंने अपने बाते तो बुला दिये मेरे बहुत बहुत लंबी लिष्ट है जहां पर 2014 के चुनाओं के अंदर जो केंपेंच चला था वो बाते तो लोगपाल भी हो ब्लेक मंदी लेके आएंगे वो सरकार बनते ही जो S.I.T. बनी थी सुमिंगोड इज़स के दिखता में ब्लेक मंदी लाने वाले के उन तो सब गाय भी हो गए उनकी बात तो क्या करें कल जो मीडिया ने एजन्ड़ दिन बच चलाया सोनिया गांदी जी और इनको जो यह रिश किया गया है और उन्होंने खाली बच उसे भी डिवर्ट चलती रही कि सोनिया गांदी जी के बयान लेने के उपलक्स में भी हला हो रहा है कौंगे का रहा है महँगाई और मुद्ध दूसरे भी हैं दूस्गारी के हैं उन पे क्यों नहीं हो रही है किसने का नहीं हो रही है जैपुल में इराश्टी इस्थेस का महँगाई विरूदी सम्दन होगा ता आपको जयाद होगा आप मेरी कुछ लोग आया होंगे महाँ पर उर्सवक्स से करीफ साल बर हो गया उर्सवक्स से महँगाई बरूरगाई हमारा मुख्य मुद्धा है पर कितना मीडिया दिखाता उसको कितना कवरेज करता है क्योंकि मीडिया दबाव के अंदर है मीड़ा जो मालिक तो बहुत घब रहे हो है कब एडी पहुंच जाए कब इंकम लक्स पहुंच जाए कब सिभी पहुंच जाए ये इस्तती है देश के अंदर और हलाते ही थे कोई दिखाते नहीं है डिसकेशन डिबेड होती तो का होती है उन मुद्धों पर जाए था इस्ट्री मैं निवेदने करना चाहूंगा अराहुल गांदी जी सौनिया गांदी जी के डी के दोरा जो बलाया जाता है उस पर चर्चा की है अनफार्चनेटली मैं एक दो महमें से मेरी तबीयत कराब नहीं थी कराब चल रही है और जिसके कारण मैं धरनों में भी शामल नहीं हो पाया और ज्यादा जानकारी इसके बारे में पराप नहीं कर पाया कई हफ़तों में होस्प्राल में रहा तो इसके कारण सब हमारे साथियों ने समय समय पर अपनी तरफ से पार्टी की तरफ से इस मुद्धे पर चिंता पगरट किया मेरे लिए कोई नई बात ने कहने के लिए जो हमारे साथियों ने पिछले एक दो महेने से ना कही हूँ और कईयों को तो बहुत जानकारी है पूरे केस मैं संशेप में इतना कहना चाहूंगा कि कौन सा पेपर है नेशनल हराण का या उस से इससीटिज जो भी पेपर है वो सब इनफोर्स्मेंट एजेंसीज के पास जिसकी कई सालों से कई बरसों से वो जाँच परताल कर रहे थे और एक वकत में तो सुनने में आया था कि उसमें कुछ नहीं है और बंद कर रहे हैं चलो बंद नहीं किया फिर राहुल गांदी जी से तकरीबं तीज गंटे केस से ज्यादा पांच दिनों में इनफोर्स्मेंट डिरेक्टेट ने उनको बलाया और डबल शिफ्ट में उनसे बातचीट की तो मेरी समझ में नहीं आता केस एक है फैमिली एक है फैमिली के दो आदमें का नाम जो उसमें लिखा है उसमें जब बेटे से राहुल गांदी से पांच दिन कई घंटों दरजनों घंटे आपने बातचीट की उसी केस के लिए सोनिया जी को फिर बुलाने की क्या जोगत है आरहुल जी चलो एक जवान है लेकिन सोनिया जी की उमर और जिस तरह की वो कुछ सालों से बिमार चलती आ रही है और किस तरह से वो पिछली छे महिनों से हास्पिटल में भी दा कर रही कई दिन घर में भी बिमार रही जय को चाहते है जय को चाहते है